सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय Jain news channel channel Mahalaxmi, शनिवार का दिन रात्रि आठ बजे आपके पास सादर jaijinendra के साथ। आज छोड़ जाएंगे एक चिंतन आपके पास मनन के लिए। कल के रविवार को पूरे दिन सोचते रहिए, करिए कहीं हम गलती तो नहीं है, कहीं हम गलत तो नहीं जा रहे, कहीं हम आवाज़ चुपी कारण कमजोर तो नहीं हो रहे। आज अहिंसा और शांति में करने वाले, आज अहिंसक समाज कहीं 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 कायर तो नहीं हो रहा। सवाल सिर्फ चिंतन ये छोड़ रहे हैं आपके पास। बार बार हमारे दिगंबरत्व के ऊपर उंगली उठाने लग गए हैं और बहुत बार बार उठती है और हम चुपचाप शांत हो जाते हैं। हमारी कमेटियां, संस्थान, बड़े बड़े संस्थान, संघ सब चुप रह जाते हैं। अफसोस इस बात का होता है। शुरुआत कुछ ज़्यादा पुराने की बात नहीं, अभी हाल की बात करते हैं तो कर्नाटक में जब चल रही थी बात हिजाब के ऊपर चल रही थी कि हिजाब पहने नहीं पहने स्कूलों के अंदर, सुप्रीम कोर्ट को भी निर्णय देना है। तब चर्चा के अंदर आया, या हिजाब की बात करते हो, अगर पहली है तो पहले यह काम करके आओ, उस बाहुबली स्वामी की जो प्रतिमा लग रही है श्रवणबेलगोला में, उसको चड्डी पहना के आओ, यह कहा गया था। कुछ नहीं हो हमारे यहाँ से, आवाज़ उठाई हमने, बस चुप रहे, क्या हो गया? क्योंकि हम अब शांति प्रिय के साथ थोड़ा सा क्या है अभी सोच लीजिएगा। पर उसी चर्चा के अंदर फिर दोबारा बात हुई, टीवी पर परिचर्चा हो रही थी तो बहुत मजे से चर्चा हो रही थी और चटकारे लेकर परिचर्चा चर्चा हो रही थी। कहा जाता अगर मेरा मन करे हम तो क्या दिगंबरत जैन के रूप में हम कॉलेज में आना शुरू कर देंगे, स्कूल में आने क्या हमें अनुमति मिल जाएगी, क्या हमें गेट पर रोका जाएगा? इस तरह की बेहुदा अपशब्दों वाली बातें इस तरह की परिचर्चा में हो रही थी। कार्रवाई हुई थी इसके ऊपर, जेल भी ले गए थे, लेकिन वह लगाम नहीं लगी क्योंकि हमारी आवाज़ पूरी समाज से नहीं उठ पाई। कहीं कहीं से आवाज़ के उठेगी तब जाके कहीं शांति मिल पाएगी। कुछ समय पहले शिखर जी आंदोलन की बात भी आप जानते होंगे, लेबोन अब्राहम जे एम के विधायक, उन्होंने भी खुलकर बोलना शुरू कर दिया था, हमारे दिगंबर संतों के प्रति अपशब्दों की बौछार कर दी थी। वह आप भी जानते हैं, सब जानते हैं, दोबारा सुनने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऐसी बेहुदा बातों को सुनने से कोई आनंद नहीं मिलता होगा आपको। इसके बारे में jaindharm संरक्षण की ओर से हमने अपीलें शिकायत करी थी, थाने में रिपोर्ट की गई। आज पंद्रह दिन हो रहे हैं, अभी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग को भी चिट्ठी लिखी है, वो कार्रवाई के लिए आगे डाली हुई चिट्ठी उन्होंने। और हमने इसी चक्कर में अब डी सी पी महोदय जी को ये पत्र लिखा है कि हमारे एस एच ओ साहब के ऊपर से कार्रवाई नहीं हुई है तो तत्काल रूप से कार्रवाई की जाए। यह पत्र आप देख रहे हैं। आज आपके बीच में इसलिए आए हैं, ये चोट बार बार जैन समाज के ऊपर, जैन संत, यह दिगंबर जैन के बारे में ये तमाचा हमारे ऊपर बहुत तेज पड़ता है जब हमारे मुनियों के बारे में उनको सामने खड़ा कर दिया जाता है। शर्म आती है कि हम अपने साधु के प्रति इतनी भी हमारा आदर नहीं है कि उनके प्रति अवसर में हम कठोर कोई कदम उठा सके। परसों की बात करते हैं, दो मार्च की, जयपुर के अंदर राजस्थान विधानसभा की। आप में से कुछ ने जानकारी ली होगी, पर किसी में इतनी अभी क्षमता नहीं आई कि वह जाके इसके बारे में कोई शिकायत भी कर सके। कमेटियां हमारी संस्थान, उनमें से अधिकांश को ये मालूम ही नहीं है कि ऐसी कोई घटना हुई है। हमने कई संस्थानों में कई लोगों से बात भी करी, उन्हें कुछ नहीं पता या पता नहीं करना चाहती हैं। राजेंद्र राठौड़ जी माननीय प्रतिपक्ष नेता हैं। पहले यहाँ पर गुलाब चंद कटारिया जी होते थे। जैन समाज धन्य हो गया था जब वो जैन समाज की आवाज़ उठाते थे बीजेपी की ओर से। लेकिन अब बीजेपी के ये नेता राजेंद्र राठौर जी प्रतिपक्ष के किस तरीके से मजे के रूप में बात करते हैं, कहते हैं हम माहौल को हल्का कर रहे थे, जो हो गया था गमगीन हो रहा था वह कर रहे थे, लोग ठहाके बजा रहे थे, सारे लोग वहां पे जितने मौजूद थे वह हंस रहे थे जब वह इस तरह की बेहुदा बात कर रहे थे। क्या कह रहे थे पता है? वो कह रहे थे मंत्री जी इनकी बात सुन लो, इन्होंने पहले एक साल से चप्पल छोड़ रखी है, अब ये दिगंबर जैन के रूप में आने का मन कर रहा है, उस तरह वस्त्र छोड़ रहे हैं, मेरी आत्मा कांप उठेगी अगर मैं इनको उस रूप में देखूंगा। इस तरह से मंत्री जी इनकी बात सुन लो, नहीं तो यह इस तरह से आ जाएंगे तब मेरी आत्मा का क्या होगा। ऐसे शब्द यह तो सब जानती है, पूरी दुनिया जानती है कि दिगंबर जैन के अंदर उस दिगंबरत्व रूप में कौन होता है। वंदनीय पूजनीय साधु संत होते हैं महाराज, जिनके बारे में आप ये शब्द कह रहे हैं। प्रतिपक्ष के आप नेता होंगे, बहुत अच्छे होंगे, आदरणीय होंगे, माननीय होंगे, सबके सम्मानीय होंगे, पर इस तरह की बेहुदा कर कर आप कहां दिखाना चाहते हैं अपनी पार्टी के बारे में, अपने बारे में क्या नीचता के रूप में आप पहुंच जाते हैं? क्या किसी के हमारे अंदर अभी इतना भी हमारे अंदर नहीं है कि हम संतों के प्रति ऐसे शब्द सुनकर चुप रह जाते हैं? पहले एक बार सुनना चाहेंगे, पहले एक झलक सुन ले, फिर आपसे बात करते हैं।
महोदय, एक साल से बिना चप्पल ये घूम रहे हैं और मुझे अभी इनके साथियों ने बताया, इन्होंने पढ़ रखा है कि दिगंबर जैन की तरह वस्त्र भी उतारेंगे। मैं वो दृश्य देखकर मेरी आत्मा कांप जाएगी जिस दिन ये मेरा छोटा भाई दिगंबर जैन के वस्त्रों में यहाँ आएगा। इसलिए मैं मांग करता हूँ, आसन पर आप विराजे हैं, सामने मंत्री जी बैठे हैं, इस मदन जी को दिगंबर जैन मत बनने देना, इसलिए इनकी बात को पूरी करो।
सुन लिया आपने? बार बार सुनाने का मन नहीं करेगा इसको हमें। आत्मा कांप जाएगी इन्हें दिगंबर जैन को देखते हुए। दिगंबर जैन कौन होते हैं? श्रावक कभी दिगंबरत्व रूप में नहीं होता है। आप नग्नता की और दिगंबरत्व की परिभाषा में अंतर जानते हैं? एक दिगंबर तो जो पिच्छी कमंडल लेके चलता है वह मुनिराज वंदनीय, एक घर छोड़ के पूरे विश्व का वंदनीय बन जाता है। कोई परिग्रह नहीं रखता है वो। वो हमारे और आपकी तरह ये नहीं कि तौलिया पड़ने से पहले जैसे बाथरूम में खड़े होते हैं, वह होता है नग्नता, जिसके बारे में आप बात करके आपकी रूह कांपने लगेगी। और उस साधु के प्रति परसों चतुर्दशी है, पता है हमारे इस वर्तमान के सदी के प्रथम महामुनिराज के रूप में कहने वाले ACHARYa शांति सागर जी ने हर जगह जगह जाकर बड़े बड़े ऐतिहासिक स्मारकों के उसी दिगंबरत्व रूप में तस्वीरें खिंचवाई थी। खिंचवा खिंचवाते नहीं थे वो, केवल इसलिए याद करो कि दिगंबर तो कितना पूजनीय वंदनीय होता है और उसके विहार पर उसके बार बार कोई कह नहीं सकता है। और आज हमारे यहाँ जगह जगह चुने हुए नेता इस तरह बोलते हैं तो बड़ी शर्म आती है हमारी कमेटियों के ऊपर, हमारे संस्थानों के ऊपर। और एक अफसोस होता है कि कुर्सियों पर बैठकर भी आप चुपके हुए हैं, लेकिन बोलने में आपको असक्षम हो जाते हैं। ऐसे समय में मौन क्यों हो जाते हैं? बार बार इस तरह की चोट सुनकर यह अंदर कुछ है तो आवाज क्यों नहीं निकलती है?
कर्नाटक के बारे में हो गया, झारखंड में हो गया और अब राजस्थान में हो जा रहा है। राजस्थान जो हमारे जैनों की नगरी कही जाती है, जहां पूजनीय वंदनीय का चिरो शिरोमणि के रूप में माना जाता है, जहां के संतों के बारे में और उस बारे में वहां पर आके एक वहां की विधानसभा के अंदर इस तरह बोल दिया जाए और उसके बारे में चटकारे लेकर लोग हंस रहे हैं उसके ऊपर, इस तरह के सुनकर कितनी शर्म आ जाती है कि हम अपने धर्म के बारे में, अपने संतों के बारे में, हम कुछ भी अंदर से हमारे अंदर कुछ सुरक्षा के बारे में कोई आवाज नहीं उठ पाती है। आवाज उठाइए इसके बारे में, आगे से ऐसी आवाज कि जो भी हमारे संतों के बारे में, तीर्थों के बारे में कोई बोलने की हिम्मत ना कर सके। अगर आपके अंदर सक्षम कर नहीं है तो छोड़ दीजिए पद, हम तो साफ कहते हैं अगर आप आवाज उठाने के लिए आगे नहीं आ सकते हैं, खड़े हो जाइए, एक बार करिए राजस्थान के अंदर एक बार धरना तो दीजिए विधानसभा के सामने कि इस तरह से कैसे कह दिया प्रतिपक्ष नेता ने हमारे संतों के प्रति। नग्नता और दिगंबरता को जानिए, तप त्याग की तपस्या की पराकाष्ठा के बारे में एक बार सोच कर तो देखिए कैसे दिगंबर महामुनिराज तप करते हैं। आज दिल बहुत टूटा हुआ है, मन नहीं कर रहा कि आपसे और बात करके कोई जानकारी दें, क्योंकि हम आज हैरानगी इस बात की होती है हमारी संगठन संस्थान कमेटियां क्यों चुप रह जाती हैं। पर एक खबर और दे देते हैं क्योंकि ये कमेटी के द्वारा ही भेजी हुई है। बारहवें तीर्थंकर श्री वासुपूज्य स्वामी जी पांचों कल्याणक चंपापुर में हुए थे और तप ज्ञान मोक्ष मंदारगिरी में। वहीं पर आज सुबह के चित्र आप देख रहे हैं, समोशरण स्थली पर कल्प वृक्ष लगाकर सर्वोत्भर प्रतिमा वहां पर आज स्थापित की गई, वह दृश्य आपको दिखा रहे हैं। ताजा चित्र आज सुबह के हैं, मंदारगिरी के पास के आपको दिखा रहे हैं। क्यों हम कहते हैं, हमने कोशिश भी की है इसके लिए कि जैन एक्टिव ग्रुप के रूप में आपने बहुत लोगों का सहयोग आने शुरू हो गया है। अगर आप बड़ी संस्थानें चुप हो जाती हैं तो बहुत दुख और दर्द होता है कि पचास पचास साल, साठ साल, सौ सौ साल की संस्थाएं भी कुछ नहीं बोल पाती हैं। आप में से जो युवा हैं, अगर कोई गलत बात देखते हैं हमारे साथ पहुंचाइए। नंबर आप देख रहे हैं double nine one zero six nine zero eight two three. अपना नाम, पूरा पता और फोटो के साथ भेजिएगा। हम आपके साथ एक जोड़ बनाएंगे जो अपनी आवाज़ दूर दूर तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। आज बहुत तकलीफ है अंदर। सादर jaijinendra.